नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 11 सितंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, ऋतु वर्षा का है, भाद्रपद महीना है, कृष्ण पक्ष की पहली तिथि है, नक्षत्र पूर्व भाद्रपदा है, योग शूल है, दिन का जो कर्ण है वो कौलव है और जो रात का कर्ण है वह तैतिल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट से लेकर पाँच बजकर दो मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा शाम पाँच बजकर दो मिनट से लेकर छह बजकर पैंतीस मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट से लेकर एक बजकर छप्पन मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मीन राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा गुरु के साथ युति योग करने जा रहा है, बुध के साथ प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन रवि और हर्षल का नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार आपकी के राशि में स्थित हर्षल के साथ आपके पंचम भाव का जो रवि है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। थोड़ा सा बिजी डे आज आपका हो सकता है। घर के जो लोग हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार महत्वपूर्ण काम भी आज आप हाथ में ले सकते हो। सिर्फ स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होंगे। खास करके आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं या फिर नई रिलेशनशिप भी बनाना चाहते हो तो भी आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी अच्छी बन रही है।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है और लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग भी करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ आपके व्यय भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आज के दिन आपको अनएक्सपेक्टेड लाभ मिलेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। थोड़ा सा घूमना फिरना हो सकता है, आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना, उनके साथ गपशप होना, इस प्रकार की जो बातें हैं वो आज के दिन होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप नई वास्तु घर लेना चाहते हो, रिनोवेट करना चाहते हो या फिर वास्तु के बारे में कोई भी काम करना चाहते हो तो उसके संदर्भ में कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी वगैरह आपको मिल सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण साबित होगा, खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनसे आपके काम की वाह वाह हो सकती है, जिसकी वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आपके घर में आपकी उम्र से जो छोटे व्यक्ति होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में आप किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंटेशन के बारे में, कमिटमेंट, प्रोमिसेस, कोई भी बात है वो आप इजीली कर सकते हो। ऐसे रुके हुए काम जो कि नहीं हो रहे हैं ज़रूर हाथ में लीजिए। आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी सहजतापूर्वक वो पूरे होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ आपके दशम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग मंजस त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। जो भी काम आप आप मिलोगे वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। थोड़ा सा भाग दौड़ वाला दिन होगा, लेकिन जितने भी काम आपके रहेंगे वो पूरे होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह आपकी हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें आपके सामने आ सकती है, कुछ अच्छे रिजल्ट्स आपके सामने आ सकते हैं। उसी प्रकार अगर आप कोई बिजनेस करते हो तो उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छी बातें हो सकती है। अगर आपको अगर आप नौकरी करते हो तो आपके जो वरिष्ठ हैं उनसे आपके काम की सराहना भी हो सकती है। तो कुछ अच्छी बातें आने वाले दो से तीन दिनों में आपके लिए ज़रूर हो सकती है। कुल मिलाकर देखा जाए तो आज का जो दिन है वो भी आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ आपके भाग्य भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग मतलब त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। उसी प्रकार आज के दिन आपका थोड़ा घूमना फिरना भी हो सकता है, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। जो भी काम आपके नहीं हो रहे हैं, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से रिलेट करने वाले हैं, ज़रूर हाथ में लीजिए। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। आज आने वाले दो से तीन दिनों में आपका जो कॉन्फिडेंस है, आपका जो एनर्जी लेवल है, वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ अष्टम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग मतलब त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों दोनों की जो अंडरस्टैंडिंग है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। हालांकि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनको कोई इनकी कोई मांगे होंगी वो आज के दिन आपको पूरी करनी पड़ सकती है। थोड़ा सा खुद पे संयम रखना या फिर अपने स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग वगैरह हो सकती है या फिर आपके जो महत्वपूर्ण काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो। तो आज का जो दिन, जो दिन है वह और आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वही पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित रवि के साथ सप्तम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग मतलब त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें हो सकती है। अगर आप जॉब ले सकते तो आपको जॉब वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। उसी प्रकार थोड़ा बहुत स्ट्रेस आपको आ सकता है। अगर आपने इसके पहले कहीं से लोन लिया है जो कि चुका नहीं पा रहे हो तो उसके बारे में थोड़ा स्ट्रेस आ सकता है। लेकिन आने वाले ती, तीन से चार तीन दिनों में आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी अगर रिलेशनशिप में कोई खटास आई थी तो वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होती हुई नजर आएगी।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ आपके षष्ठ भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। आज का जो दिन है आप इसे लकी डे भी कर सकते हो। जो भी काम आप हाथ में लोगे वो पूरा होता हुआ नजर आएगा। आने वाले दो से तीन दिन भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होंगे। खास करके आपका जो भी कामकाज है, आपका जो भी करियर है, उसके संदर्भ में कुछ अच्छी बातें हो सकती है और उसके संदर्भ में कुछ अच्छे इंट्यूशंस वगैरह भी आ सकते हैं। अगर ऐसी कोई बात होती है तो ज़रूर उस पर काम कीजिए, क्योंकि फ्यूचर में जाके, भविष्य में जाके आपको उसके कुछ अच्छे रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि धनु राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ आपके पंचम भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। बहुत अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होंगे। लकी डेज भी इनको कह सकते हैं। जो भी काम, जो भी आपके अटके हुए काम है, रिलेशनशिप के मामले में या करियर के मामले में, सोशल इश्यूज रहेंगे, कोई भी काम है वो आप हाथ में ले सकते हो और वो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। भाग्य का साथ भी आपको काफ़ी अच्छे तरीके से मिलता हुआ नजर आएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे आपका हो सकता है। महत्वपूर्ण काम आप हाथ में ले सकते हो। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, काफ़ी ज़्यादा घूमना फिरना हो सकता है। खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी होने के चांसेस आज के दिन काफ़ी अच्छे बन रहे हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं जो कि पूरी तरह से अनएक्सपेक्टेड रहेंगे, लेकिन लाभ वगैरह मिलने की संभावना आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी अच्छी बन रही है।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के सप्तम भाव में, कुंभ राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ आपके तृतीय भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित चंद्रमा के साथ आपके अष्टम भाव का जो बुध है वह प्रतियोग करने जा रहा है। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी और महत्वपूर्ण बात होगी। कुछ अच्छे लाभ मिल सकते हैं, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आने वाले दो से तीन दिनों में आपकी जो इंटरेक्शन है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित वक्री बुध के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ आपके द्वितीय भाव का जो हर्षल है वह नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज आपका जो कॉन्फिडेंस है, जो एनर्जी लेवल है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो इंटरेक्शन है, जो हारमोनी है, बहुत अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। सिर्फ आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। अगर आप जॉबलेस हो तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको जॉब वगैरह मिलने की संभावना बहुत ही अच्छी बन रही है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 11 सितंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।